सिंबा जैसे धमाकेदार हिट देने वाले डिरेक्टर रोहिश शेटी और स्टार रनवीर सिंग की जोड़ी शुकरवार को अपनी नई फिल्म सरकस लेकर आई जो बता रहे हैं उस हिसाब से सरकस पिछले एक दशक से जोड़दार हिट फिल्में दे रहे रोहिश शेटी और रनवीर सिंग दोनों के लिए थोड़ी सी उदासी लेकर आती दिख रही है लॉकडाउन के बाद बॉलिवड को पहली बड़ी हेटर सु रेवंशी देने वाले शेटी के फिल्म बॉक्स ओफिस पर इतनी फीकी पड़ जाएगी ये उमीद किसी ने नहीं की थी शुकरवार के बॉक्स ओफिस कलेक्शन की शिरुवाती आंकडो के अनुसार सरकस ने पहले दिन 7 करोड़ 50 लाख रुपे और 8 करोड़ 50 लाख रुपे के बीची कमाई थी है फाइनल आकड़े आने पर कलेक्शन अगर थोड़ा भड़ भी जाए तब भी ये तैह है कि सरकस पहले दिन बॉक्स ओफिस पर दहाई का आकड़ा चूने से चूप जाएगी अभी तक रोहित बॉलिवूर के उन डारेक्टर्स में से एक थे जिनकी पिछली सभी फिल्में एक से भड़कर एक हिट रही थी उनकी आखरी फ्लॉप फिल्म संडे थी जो 2008 में आई थी यानि पिछले 14 साल में रोहित ने एक भी फ्लॉप फिल्म नहीं लेकिन सरकस के फ्लॉप होने से उनके इस रिकॉर्ड में एक डैंट पढ़ने लगा है प्लॉप जसान भी अ들ा सिर्काउंण तक का यानि जी रहीं से. विरो रिपोर्ट वीरी टीवी भारत